ओम सिरी गनीशाय नमदोस्तू एश्क्रो समाधान यूट्यूब चेरल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 अगस्त सुक्रवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन तुला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस च तुलाराशी वालों के लिए शुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आपके उच्छ इस्तर के अधिकारी से संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती हैं अच् सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साती सात आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ती होगी और उन अवसरों को अपने पक्ष में मोड़ने के लिए आपके पास पूरी उर्जा और सैन सकती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफल ता मिलेगी और सुचारो रूप से आज आपके सभी कार रहे आसानी से बनते चले जाएंगे जिससे आपकी आर्थिक इस्तितियां बहतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्षा आपको सहयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविच्षे के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए काफी सुब फल दायक रहेंगी सत्ता से जोड़े लोगों के साथ अच्छे संबंद बन सकते हैं धार्मिक और अध्यात्मिक कारों में रूच लें आपके लिए फायदेबंद रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव रह सकता हैं दोस्तों आज गाड़ी और घर की प्राप्ती के लिए किया गया प्रियास में बादाएं उत्पन हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्टितिया आज आज देखने को मिल सकती हैं परंतु परियास करने से अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभवना आज पाय जाती हैं दोस्तों साती साथ आपको अपने परिवारिक शुकों में आज कुछ कमी देखने को तो मिलेगी ही साती सात इन सभी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रू अंद्रूनी समस्या भी हो सकता है किसी तरह का कोई विवाद चल रहा है तो सावधान रहने की आज आवा सकता है यदि किसी तरह का कोई कोट मुकदमा या प्रॉपर्टी से सम्बंदित कोई विवाद है तो ज़्यादा प्रियास ना करें अन्यता इस्तितियां विपरीत दिसा में हो सकती हैं दोस्तो साथ साथ चिंता या तनाव से आप बचें इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिन से निवट पाना आपके लिए मुश्किल हो सकता है अपनी हर गलती से कुछ सीखें और अगली बार उसे धोराने से बचें समय प्रवंदक की जगा प्रात्मिक्ता प्रवंदक बनें कोई अपॉइंटमेंट या अन्यक्याई महतपूर्ण चीजे के भूलनी की भी आज संभवना बन सकती हैं दोस्तो बेवजा के डर को मन से निकालें और परिश्रम से कार्रे में जूटें नकारात्मक विचारों से बचें अन्यता परिवार में कलह होने की संभवना रहेगी अधिक परिश्रम से शाररिक और मांसिक रूप से ठकान का अनुबब आज आप करेंगे इसका असर रिस्तो पर पड़ सकता है थोड़ा साफधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ कैसी रहनी वाली हैं दोस्तो आज के दिन आप लोग अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपोज कर सकते हैं इसके लिए इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल है परन्तु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए प्रेमी प्रेमिका के आपसी सम्बंद आज मदुर होने की संभवना पाई जाती है साति सास दोस्तो प्यार महबत के मामले में दवाब बनाने की कोशिस ना करें यदि इस समय आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद है तो उसे सुल जाने की कोशिस करें यदि नई रिलेशनसिप है तो उसमें कोई भी जल्दबाजी में फैसला ना करें आपके लिए अच कटिन परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और धनलाब की काफी अच्छी इस्तिती रहेगी करे छेत्र में काम के अधिक्ता रहने से शारारिक और मांसिक रूप से ठकान का अनुभव आज आप कर सकते हैं कोट का चैरी से संबंदित आपको कोई अच्छी खुसकबरी अच्छा है नवकरी करने वाले जातकों के लिए वी समय आज का काफी मिला जुला रहेगा जिहां दोस्तो आज का समय आपकी आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाने में काफी महतपूर सावित होगा और आप परिवारिक संपत्ती प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकत हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने खानपान पर विशेश रूप से ध्यान देने की जरुत बनी हुई रहेगी आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपन का स्वास्त बिगड सकता है वहां चलाते समय शावधानी बरते हैं दोस्तो अपने भोजन सामग्री पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श्वैम को चुस्त दुरुस्त आने में सफल हो इसलäche दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजान योग करें वैयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात करे लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद बहुती प्रेम पूरवक साबू दाने की खीर बनाएं या दोस्तो इस खीर में आप शक्कर के इस्थान पर मिस्री डालें जब ये खीर तैयार हो जाए इसमें आप इसमेरन करते हुए गरीबों में बाटें या दोस्तो ऐसा करने से मालक्षमी वहत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कस्टों को दूर करेंगी जो वह आपके जीवन में परशय के चल नहीं धन से संब्दे जो भी परशय में चल नहीं है समस्त परशय करेंगी और आपके घर में सदेव धनशुक संपत्ती का वास होगा मा लक्षमी आपके घर में वास करेंगी या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो मा लक्षमी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैमा लक्षमी अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद